सब्सक्राइब कीजिए आप हमारे चैनल new tech easy को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें नए वीडियो की नोटिफिकेशन यानी सूचना के लिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस शेयर वाले बटन को दबाकर आगे शेयर कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना new tech easy channel. मैं हूं शंकर, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल new tech easy में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम photoshop के बारे में सीख रहे थे और हम तमाम मेन्यूज के जो ऑप्शंस के बारे में सीख रहे थे और लगातार जो मैंने ऑप्शंस बताए थे इतने दिन वो बताए थे layers की जो प्रॉपर्टीज है, लेयर की जो ऑप्शन है उनके बारे में बताए थे। और लेयर के जो आज हम बात करने वाले हैं कि लेयर के कुछ और ऑप्शन बच गए हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जानना, जिससे कि आप अपने काम को फटाफट कर देंगे photoshop में बहुत ही ईजीली से और आपको कई सारी प्रॉब्लम्स का सामना न करना पड़े। कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स जो हमें पासपोर्ट साइज फोटो बनाते समय आएगी, कुछ ऐसी प्रॉब्लम जब हम layers को सिलेक्ट करेंगे, किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके किसी इमेज पर लेकर जाएंगे तो प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। और बहुत सारे और भी ऐसे ऑप्शन हैं जिनका layers के बारे में आज आपको बताऊंगा। layers के जो भी ऑप्शन छूटे हैं वो सारे बता दूंगा इसमें। और layers का टॉपिक आज जो बेसिक टॉपिक है वो आज हम यहीं पर क्लोज कर देंगे। तो चलिए दोस्तों आइए सीख लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप हमारे चैनल new tech easy को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सब्सक्राइब करने के बाद में पास में एक छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा बेल यानी घंटी का उसको दबाना ना भूलें, जिससे क्या होगा दोस्तों आपको हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन यानी सूचना मिलती रहेगी। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं photoshop के सामने मेरे पास ही एक फाइल खुली हुई है जिसमें मैंने बहुत सारे देखिए लेयर बनाकर इतने सारे जो ऑब्जेक्ट है वो डाले हुए हैं अलग अलग। और यहाँ से जैसे मैं सिलेक्ट करता हूँ ये वाली लेयर, यहाँ से मैं सिलेक्ट करता हूँ ये वाली लेयर आ जाती है। एक्चुअली मुझे भी नहीं पता है कि मैं जो लेयर सिलेक्ट करता हूँ वो तो उठती नहीं है, यहाँ से जो सिलेक्ट करता हूँ वही जो है ड्रैग करके चली जाती है मेरे साथ यहाँ पर। नहीं नहीं मान लीजिए यार ये, ये तो फिर भी थोड़ी बहुत कम है, इससे भी ज़्यादा हो और हमें मैं एकदम से हमें चुनना पड़ जाए ये वाली लेयर मेरे को चाहिए। अभी इतने सारे layers में से यहाँ से ढूंढना मुश्किल हो जाता है कि कौन सी लेयर हम ले, बार बार में यहाँ पर सिलेक्ट करना कि आफत, कौन इतना सारा टाइम वेस्ट करे इसको यार सिलेक्ट करना बहुत सारे layers में से, ये तो फिर भी कम है। मान लीजिए मैं एक और लेके बता देता हूँ, फिर भी मान लीजिए मैं अभी आपके लिए फिल्म्स नेम ले लेता हूँ, मेरे पास से पहले से पड़े हुए हैं, मैंने बनाए थे। तो इस तरह से देखिए मेरे पास इतने सारे नेम है, इनमें से मुझे एक नाम चाहिए यार, बहुत सारे सिलेक्ट है। यहाँ से देखिए तैंतीस चौंतीस पैंतालीस बहुत सारे नाम है, यहाँ से layers के जो है नाम बने हुए हैं। देखिए इतने सारे नाम बने हुए हैं। अब एक एक को सिलेक्ट करके जैसे नौवीं लेयर को मैंने सिलेक्ट किया तो नौवीं में ये वाला नाम है। और मुझे मान लीजिए ये है जो हम जो ये वाला नाम है, सॉरी ये वाला ले लीजिए हम साथ साथ ये वाला जो हिंदी वाला नाम मुझे चाहिए वो मैं कैसे लूँ यार, इतनी सारे सारे सिलेक्ट कर करके देखना पड़ेगा कौन कौन से इतने सारे नाम में से बहुत सारी आफत हो जाती है। तो चलिए इसकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करते हैं। इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पर देखिए ऊपर ऑप्शन है ऑटो सिलेक्ट, इस पर क्लिक कर देना है। एक्चुअली मुझे ये बात पहले बता देनी चाहिए थी लेकिन थोड़ा सा देर हो गया, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और यहाँ से देखिए अब जो भी लेयर आप सिलेक्ट करेंगे वो सिलेक्ट होकर इस तरह से आ जाएंगी, जो चाहिए वो लेयर सिलेक्ट हो जाएगी। चलिए अपने वाले पे चलते हैं जो मैंने अभी आपको दिखाई थी। इसमें बहुत ज़्यादा थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे, बहुत सारे नेम हैं। इस तरह से जो आपको फ्लावर्स वगैरह चाहिए वो फ्लावर्स आप लोग ले लोगे, क्योंकि अब जिस, जिस भी इमेज पर आप क्लिक करोगे उसकी, उसी की लेयर ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगी। आपको यहाँ से बार बार जाने, जाकर चेंज करने की आवश्यकता नहीं होगी। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात, हमारी प्रॉब्लम क्या आती है कि हमारे पास बहुत सारी लेयर है, उन लेयर का काम खत्म हो गया, उसके बाद में अब ये वाली मान लीजिए इतनी लेयर का काम खत्म हो गया। अब इन लेयर को क्या करना होगा, हमें मर्ज कर सकते हैं, ग्रुप में कर सकते हैं और लिंक कर सकते हैं। एक्चुअली मर्ज, ग्रुप, लिंक, इन तीनों का काम एक्चुअल में होता सेम सा ही है। उनमें क्या क्या डिफरेंस है वो थोड़ा सा बहुत थोड़ा बहुत डिफरेंस है, कुछ खास नहीं। मान लीजिए मैंने यहाँ से सिलेक्ट करेंगे तो आपकी लेयर सिलेक्ट हो जाएगी। देखिए जितनी लेयर्स आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे, यहाँ से देखिए लेयर वाले जो प्रॉपर्टीज है यहाँ पर देखिएगा ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगी जितनी आप सिलेक्ट इस तरह से करते हो। और मान लीजिए आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी है तो आपको क्या करना होगा, ये वाली शिफ्ट को प्रेस रखिए और एक लेयर सिलेक्ट कर लीजिए। और मान लीजिए ये वाली लेयर सिलेक्ट करते हैं तो डायरेक्ट पहली लेयर सिलेक्ट कर लीजिए और लास्ट वाली लेयर सिलेक्ट करते हैं तो उसके बीच में जितनी भी लेयर आती है वो सिलेक्ट हो जाती है। मान लीजिए हमें बीच में से लेयर सिलेक्ट करनी है तो कंट्रोल को प्रेस करते हुए आपको रखना है इस तरह से, और आप इस तरह से इसको सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर यहाँ से ड्रैग करके इस तरह से आप इन्हें सिलेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही बारीकी से आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से। देखिए इस तरह से जो आपको सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में जो फर्स्ट ऑप्शन मैं बताता हूँ आपको मर्ज करने के लिए, तो आपको जिन जिन को क्या करना है मर्ज, सॉरी सब मर्ज से पहले मैं ग्रुप समझा देता हूँ। जिन जिन को ग्रुप में करना है उनको क्या करते हैं सिलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए मुझे इतनी वाली इतनी ही करनी है तो ये जो है ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो चुकी है। यहाँ से मैं नहीं देखूंगा कि बहुत सारे लेयर है सिलेक्ट हो चुकी है। अब आपको ग्रुप में इसको करने के लिए कंट्रोल जी प्रेस करना है, याद रखिएगा कंट्रोल जी। यदि आपको याद नहीं रहता हो तो कुछ नहीं करना, इस लेयर वाले प्रॉपर्टीज में जाना है और यहाँ पर आपको दिखेगा ग्रुप लेयर, ग्रुप लेयर और इसकी शॉर्टकट यहाँ पर कंट्रोल जी है। हम शॉर्टकट से चलेंगे, कंट्रोल जी प्रेस करते हैं तो देखिए एक ग्रुप में जो लेयर थी वो यहाँ पर देखिए ग्रुप नाम का एक फोल्डर बन चुका है, ग्रुप फर्स्ट। इस तरह से वो ग्रुप में चली गई। जब हम इसे ओपन करते हैं, सॉरी, जब हम इस ग्रुप को इस तरह से ओपन करते हैं तो देखिए इसमें वो सारी की सारी लेयर है जो हमने सिलेक्ट की थी। और अब जो layers है वो जब हम उन्हें ड्रे करेंगे तो देखिए इतनी सारी लेयर जो ऑटोमेटिक अपने आप एक ग्रुप में उठना स्टार्ट हो जाएगी, एक ग्रुप में सिलेक्ट हो जाएगी। अब हम अब इन्हें क्या है कि हम अनमर्ज कर सकते हैं और यहाँ से एक एक लेयर भी जो है इसकी सिलेक्ट करके देख सकते हैं। इस तरह से बहुत सारे layers. अब इन्हें अनग्रुप करने के लिए कुछ नहीं करना, कंट्रोल शिफ्ट जी प्रेस करना है तो देखिए अनग्रुप हो गई, वापस खुल चुकी है। जो ग्रुप का नाम का फोल्डर था वो हट चुका है। या फिर यहाँ से आप लेयर में जाकर और लेयर में जाने के बाद आपको यहाँ से अनग्रुप लेयर देखिए यहाँ पर मिल जाएगी, हाईलाइट नहीं क्योंकि ग्रुप पहले ही हमने ओपन कर चुके हैं। उसके बाद में सेकंड आ जाता है, उसके बारे में बताया ग्रुप के बाद लिंक। लिंक का मतलब भी होता है एक दूसरे से जोड़ना। लिंक किसी किन किन को करना चाहते हैं, मान लीजिए इतनी वाली लेयर को हम लिंक करना चाहते हैं। लिंक के लिए ये देखिए यहाँ पर नीचे ऑप्शन आपको दिया हुआ है लिंक, इस पर आप सिंपली क्लिक कर दीजिए, वरना लेयर वाले ऑप्शन में भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए लेयर वाले ऑप्शन में भी जब आप देखोगे तो यहाँ से देखिए आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा लिंक layers, या फिर यहाँ से देखिए नीचे शॉर्टकट में है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। लिंक लेयर पर क्लिक करते ही एक दूसरे से जुड़ चुकी है, लिंक हो चुकी है। अब एक लेयर पर जब आप इफेक्ट डालोगे तो वो सारी लेयर पर पड़ेगा। मान लीजिए मैं ह्यू सैचुरेशन से यहाँ पर आपको कुछ, सॉरी, मान लीजिए ये वाली जो हमने अभी लिंक की थी, ये वाली जो भी layers हमने लिंक की थी, जब हम उन्हें ड्रैग करते हैं, ये देखिए ये वाली यहाँ पर लिंक करती की हुई थी। अब मान लीजिए एक लेयर को हम यहाँ से ड्रैग करते हैं तो देखिए वो सारी की सारी एक साथ उठ रही है। ग्रुप में भी सेम प्रॉपर्टी थी तो कुछ अलग नहीं था, लेकिन ग्रुप का जो सिस्टम था कि एक फोल्डर के अंदर लॉक हो जाती है, फोल्डर के अंदर बनकर हो जाती है, लेकिन यहाँ से एक दूसरे लिंक से ही जुड़ी हुई है। एक एक को हम क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं, एक एक को सिलेक्ट कर सकते हैं, एक को उठाना चाहिए तो एक को उठा सकते हैं, दो को उठाना चाहिए तो दो को उठा सकते हैं। सो दोस्तों थोड़ी आवाज़ खराब आ रही है क्योंकि तबीयत थोड़ी खराब है। और यहाँ से आप इसे जब अनलिंक करना चाहते हैं तो फिर से आप इस पर क्लिक कर दीजिए, या फिर लेयर में जाकर अनलिंक वाले, अनलिंक वाले पर क्लिक कर दीजिए। देखिए अनलिंक layers, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए अनलिंक हो जाएगा इस तरह से। और उसके बाद में जो आपको क्या करना होगा, जो जो सिलेक्ट है वही अनलिंक होगा। मैंने कहा था कि लिंक का यही फायदा है, ग्रुप से डिफरेंस सिर्फ इतना है, जिनको आप सिलेक्ट करोगे वही अनलिंक होगा। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से जो ही जो अनलिंक है वो सारे के सारे अनलिंक नहीं होंगे। इस तरह से जो जो आप सिलेक्ट करोगे वो ही जो है अनलिंक होने वाले हैं, सारे के सारे अनलिंक नहीं होने वाले। तो वन बाय वन करके ग्रुप का यही फायदा है थोड़ा सा। और इसके बाद में जो नेक्स्ट बात आ जाती है वो भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं इन्हें अनलिंक कर लेता हूँ जो जो लिंक हुई थी। इस तरह से मान लीजिए सारी की सारी हमने अनलिंक कर ली। और उसके बाद में आपको क्या करना है, मर्ज करना है। अब मर्ज का एक्चुअली क्या काम होता है, आपने किसी पेज पर जाकर जो काम है सारा का सारा आपने कंप्लीट कर लिया है, जो आपका टेक्स्ट डिजाइनिंग वगैरह का काम था या फिर कोई फोटो पर डिजाइनिंग वगैरह का काम था, वो बहुत सारे layers में कन्वर्ट हो चुका है, बहुत सारे लेयर बन चुकी है। तो अब उस लेयर को हमें क्या करना होगा, एक में ही कन्वर्ट करना है, ओनली एक लेयर उनकी बनानी है। तो उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए भी जो जो आप बनाना चाहते हैं मैं उनको सिलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए मैं सारी बनाना चाहता हूँ, सारी को मैंने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद में आपको कुछ नहीं करना, कंट्रोल ई प्रेस करना है इस तरह से। तो देखिए यहाँ से एक ही लेयर में जो है बन चुकी है और बैकग्राउंड लेयर भी इसी में आ चुकी है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन क्या है, लेयर में जाएंगे और यहाँ से आप मर्ज लेयर, देखिए पहले से मर्ज इसलिए हाईलाइट नहीं हो रहा, मर्ज लेयर पर जैसे आप क्लिक करेंगे कंट्रोल ई प्रेस करेंगे। लेकिन आप एक बार ये लेयर बन चुकी है उसके बाद में क्या करेंगे, आप इसको वापस नहीं खोल पाएंगे, वापस ओपन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक लेयर में अभी आ चुकी है।
सारी की सारी। और इस तरह से देखिए एक साथ उठेगी, एक साथ काम हो चुका है आपका। एक्चुअली इनका यूज कहाँ आता है, देखिए मैं नॉर्मली जब डिजाइनिंग करता हूँ तो आपको दिखाने के लिए थंबनेल पर जो इमेज डालता हूँ तो उस इमेज को बार-बार मुझे सेव करना होता है, उसके बाद में उस मेरी नई वाली जो इमेज उस पर लेकर चलना पड़ता है। तो उसको, उसके लिए क्या करना होगा, आपको सेव करने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ से एक ही लेयर में बनाकर आप उसे ले जा सकते हो, वरना डिजाइनिंग की हुई लेयर अलग आएगी और आपका बैकग्राउंड लेयर अलग उठकर आएगा, इसलिए बहुत सी जगह ये भी काम आता है। उसके बाद में इसको उठा दीजिए, कंट्रोल जेड प्रेस करते हुए। देखिए मैंने कहा था कि आप इसे नहीं हटा सकते, लेकिन आप हिस्ट्री से जो है इसको बैक में जा सकते हैं इस तरह से कंट्रोल एल्ट जेड प्रेस करके, जो कि शुरू से ही मैं इसकी शॉर्टकट तो आपको बताते आ रहा हूँ। और इस तरह से देखिए अलग अलग हो चुकी है। अब अब इसके बाद में जो नेक्स्ट जो है ऑप्शंस और रहे उनके बारे में हम सीख लेते हैं। उसके बाद में देखिए यहाँ से अरेंज वाले ऑप्शंस पर कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, सेंड बैकग्राउंड। सबसे पहले इसके को समझने के लिए कुछ सिलेक्ट करते हैं। मान लीजिए ये वाली लेयर मैंने सिलेक्ट कर ली, लास्ट वाली ये जो लेयर वन वाली सिलेक्ट कर ली। अब मैं इसको सबसे ऊपर लेकर जाना चाहता हूँ, सबसे नीचे लेकर जाना चाहता हूँ। उसके लिए देखो क्या करेंगे, यहाँ से अरेंज लेयर में जाकर अरेंज में आएंगे और यहाँ से ब्रिंग्स टू फ्रंट। तो जैसे आप जाओगे तो वन बाय वन करके एक से ऊपर एक से ऊपर एक से ऊपर चला जाएगा। लेकिन आपको डायरेक्ट ऊपर ही ऊपर जाना है तो कंट्रोल शिफ्ट और जब आप एरो वाला की दबाएंगे, ऊपर वाला एरो वाला जब दबाएंगे तो क्या होगा कि आपकी डायरेक्ट ऊपर चली जाएगी। देखिए इस ब्रिंग टू फ्रंट पर क्लिक करता हूँ तो देखिए सबसे ऊपर ये जो है चली चु-, जा चुकी है। इस तरह से देखिए फर्स्ट लेयर सबसे ऊपर जा चुकी है। उसके बाद में मान लीजिए कंट्रोल शिफ्ट के साथ हम देखिए इस तरह से जो है छोटा कोष्टक बड़ा कोष्टक छोटा कोष्टक बड़ा कोष्टक ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे जा रही है। वन बाय वन करके हमें एक को एक एक को जो है करना है। तो यहाँ से आप बैकवर्ड फ्रंट और इनके रेंज को आप डिटेल से समझ लीजिएगा और यहाँ पर इनके शॉर्टकट्स भी है, इनको भी ध्यान में रखिएगा। शॉर्टकट्स याद रखना बहुत ही जरूरी होता है। कंट्रोल ब्रिंग फॉरवर्ड मतलब शुरुआत से जो फॉरवर्ड करना है उसके लिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे। उसके बाद में थोड़ा सा जो है जल्दी जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो काफी लंबा जाने वाला है और भी बहुत चीजें बतानी। उसके बाद क्या करते हैं, जो अभी मैंने नई फाइल ली थी उस पर चलते हैं और आपको थोड़ा अलाइनमेंट में समझाता हूँ। यहाँ से कोई भी शेप लेते हैं, मान लीजिए रेक्टेंगल मैंने लिया और यहाँ से मैंने रेक्टेंगल के साइज को इस तरह से बनाया और इस तरह से बनाया और इस तरह से जो बनाया। यहाँ पर तीन चार रेक्टेंगल बन गए, लेकिन हमें तीन चार रेक्टेंगल नहीं लेने हैं, रेक्टेंगल एक ही लेना है और उसी की कॉपी करनी है ताकि साइज जो है बराबर चलती रहे, एक ही रेक्टेंगल की साइज दोबारा रिपीट हो जाए। तो हमें दो को जो है डिलीट करेंगे और कंट्रोल जे प्रेस करके इसकी दो कॉपीज ले लेते हैं। सिंपली मूव टूल की सहायता से इन्हें बाहर निकाल लेते हैं इस तरह से, इस तरह से इनको अलग अलग कर देते हैं। और मान लीजिए इस तरह से अलाइनमेंट में अभी क्या करना है कि पासपोर्ट साइज फोटो जब हम बनाते हैं तो क्या दिक्कत आ जाती है, इन तीनों को जो है एक ही अलाइनमेंट में जचाना होता है, इन तीनों को एक ही लाइन में लेकर आना पड़ता है और बिल्कुल भी जो इनके बीच का स्पेस है वो भी अरेंज बराबर में करना होता है। सबसे पहले अलाइनमेंट लेना बता देता हूँ कि किस तरह से आपको एक ही सीध में इनको रखना है और किस तरह से मान लीजिए आप वर्टिकली लेते हैं और जब आप हॉरिजॉन्टली लेते हैं तो कैसे इनको जो है बराबर में रख सकते हैं, सीधे रख सकते हैं। बिल्कुल ही जो यहाँ पर जो है इस तरह से ऊपर नीचे नहीं होगा इस तरह से।
चलिए layers में चलते हैं उसके लिए। और layers में जाने के बाद में आपको क्या करना होगा, layers में जाने के बाद में आपको सिंपली कुछ नहीं करना। लेयर में जाने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ रहे होंगे, यहाँ पर जो है अलाइनमेंट और डिस्ट्रीब्यूट का जो ऑप्शन है वो शो नहीं कर रहा है। उसका कारण यह है कि हमने layers को जो है सिलेक्ट नहीं किया था। तो layers को सिलेक्ट करने के लिए हमें सिंपली इस तरह से क्लिक करना है और लेयर में जाकर हमें अब अलाइन को देखना है, ये वाला अलाइन और ये वाला डिस्ट्रीब्यूट। डिस्ट्रीब्यूट क्या करता है कि आपके जो बीच में दो layers, जो आपके दो रेक्टेंगल, तीन रेक्टेंगल है, तीन पासपोर्ट साइज फोटोज हैं जिनकी हमने कॉपी की थी, तो उनके बीच में जो स्पेस होता है उसको मैनेज करता है। नहीं, वो जो स्पेस होता है उसको बराबर बनाए रखता है, बिल्कुल उसकी दूरी है सेम बनाए रखता है। और अलाइनमेंट क्या करता है, उनकी लाइनों को यदि आप हॉरिजेंटली है तो उनको हॉरिजेंटली रखता है, यदि वर्टिकली है तो उनको वर्टिकली रखता है। देखिए यहाँ से ये वाले जो हॉरिजेंटली के लिए है और ये ऊपर वाले जो है वर्टिकल के लिए है। तो यहाँ से आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यदि यहाँ पर नहीं जाना चाहे तो यहाँ पर देखिए इसके सारे ऑप्शन, ये वाले तो जो क्या है हॉरिजेंटल के लिए है, सॉरी वर्टिकल के लिए, और ये वाले जो है हॉरिजेंटल के लिए है, और ये वाले हॉरिजेंटली डिस्ट्रीब्यूट के लिए है, और ये वाले वर्टिकली डिस्ट्रीब्यूट के लिए है। तो मान लीजिए आपको एक जो है इसको वर्टिकली जचाना है या फिर हॉरिजेंटली जो है हमने हॉरिजेंटली ले रखा है, तो ये मान लीजिए एक अलाइनमेंट में जचाना है, तो आपको क्या करना होगा, सिंपली ये मान लीजिए ये वाला है, इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए एक अलाइनमेंट पे आ चुके हैं, बिल्कुल जो यहाँ से और यहाँ से जब आप देखोगे बिल्कुल सेम है इनकी प्रॉपर्टीज और अलाइनमेंट वगैरह। यदि आपने वर्ड जो एम एस वर्ड है वो थोड़ा बहुत समझा है तो बहुत ही ईजी है। और यहाँ से सेंटर ले सकते हैं। देखिए सेंटर इसमें थोड़ा समझ में नहीं आएगा, इसको समझाने के लिए मैं आपको क्या करता हूँ, इनको डिसलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल एल जेड कर देता हूँ इस तरह से। अब क्या करता हूँ, उनकी एक लेयर जो है मैं बड़ी कर देता हूँ, कंट्रोल इस तरह से ये वाली लेयर जो है मैं बड़ी कर देता हूँ। अब सेंटर वाले को समझने की कोशिश करते हैं सेंटर अलाइनमेंट क्या होता है। और अब इनको क्या करते हैं, एक साथ सिलेक्ट कर लेते हैं इस तरह से। उसके बाद में ये देखिए सेंटर वाला अलाइनमेंट है, जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो क्या करूँगा, इसको बीच में बारीकी बराबर बीच में लेकर आएगा, मतलब इसकी जो दूरी इधर भी सेम होगी इधर भी सेम होगी। और उसके बाद में जो ये देखिए इधर वाला जो है इस तरह से मैं क्लिक करता हूं तो देखिए इधर से जो, जो बिल्कुल भी जो है अलाइनमेंट बिल्कुल सीधा है इस तरफ से, और जो सारा जो बीच में एक्स्ट्रा निकल रहा था वो इस तरफ आ चुका है। और जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो इस तरह से आ जाएगा। तो ये था इसलिए, और इसलिए फिर से कंट्रोल एल जेड प्रेस करके शुरुआत में चलते हैं। और ये था थी जो सेम साइज की हमने बना ली थी। अब फिर से इसके ऊपर हम क्या करते हैं, इसको सिलेक्ट करते हैं और इसको वर्टिकली समझने की कोशिश करते हैं। देखिए जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूं तो आपके सामने देख रहे होंगे इस तरह से जो टेढ़ी होकर आ चुकी है, क्योंकि ये जो मैंने सीधी अलाइनमेंट में थी तो ये इस तरह से जो आपको एक में ही दिखाई दे रही है। कंट्रोल एल जेड प्रेस करते हैं और इनको ऊपर की तरफ लेकर चलते हैं ताकि ये जब अरेंज हो तो बिल्कुल सही तरीके से अरेंज हो और इनका स्पेस जो है मैनेज हो जाए। तो इस तरह से आप इनको ऊपर नीचे देख रहे होंगे इस तरह से मान लीजिए। और अब इनको सेम जो है हमें जचाना है तो हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से वर्टिकली पर जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए सेम साइज में आ चुकी है। अब क्या करें, इनका जो स्पेस है उनको मैनेज करने के लिए डिस्ट्रीब्यूट का ऑप्शन का यूज करते हैं। मान लीजिए ये वाला ऑप्शन और ये सॉरी ये वाला जो बीच में सफेद वाला जो स्पेस बच रहा है और ये वाला स्पेस बच रहा है वो दोनों डिफरेंट है। उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से देखिए अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट है, सेंटर के लिए, बॉटम के लिए, लेफ्ट के लिए, राइट के लिए। मान लीजिए हमें सेंटर वाला यहाँ पर सेंटर की दूरी जो है मैनेज करनी है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से सेंटर वाले पर क्लिक कर देंगे। तो सेंटर पर जैसे ही मैंने क्लिक किया तो आपको क्या करोगा, क्योंकि पहले से इसकी दूरी जो है लगभग मैनेज थी, तो इसलिए तो पहले से जो है मैनेजमेंट में है। चलो कंट्रोल एल जेड करके थोड़ा सा इनको अलग अलग करके देखते हैं। इनकी जो दूरी है थोड़ा सा मैं चेंज कर देता हूँ, इसकी दूरी थोड़ा सा पास कर देता हूँ, इसकी थोड़ा दूर कर देता हूँ। अब इनको समझने की कोशिश करते हैं और अब इनको सिलेक्ट कर लेते हैं। और अब देखिए इस पर जैसे मैं सेंटर पर क्लिक करता हूँ तो आपकी जो सेंटर की दूरी है वो कम हो जाएगी, और जैसे इस पर क्लिक करता हूँ जो राइट से जो इसकी दूरी है वो चेंज हो जाएगी। लेकिन हमें क्या करना है, इसकी वर्टिकली को ध्यान में रखते हुए यदि वर्टिकल है तो हमें वर्टिकली वाले ऑप्शन ये वाले इन पर सिलेक्ट करना है, यदि सेंटर है तो इनके सेंटर वाले ऑप्शन पर हमें इस तरह से सिलेक्ट करना है। देखिए मैं अभी जो इसका यूज ले रहा हूँ, क्योंकि जो आपका ये जो स्पेस है वो अभी भी वर्टिकल है, जो हॉरिजॉन्टल जो है वो नहीं था। तो यहाँ से देखिए जैसे आप इस पर रखोगे तो डिस्ट्रीब्यूट लिफ्ट हॉरिजॉन्टल, तो आपको जब आपका स्पेस जब हॉरिजॉन्टली हो, स्पेस का ध्यान रखिए, यदि स्पेस हॉरिजॉन्टली है तो हमें इधर वाले टूल्स का यूज लेना है, ये सारे हॉरिजॉन्टली के लिए है। यदि स्पेस वर्टिकली है, वर्टिकली का मतलब इस तरह से टेढ़ा है, इस तरह से सीधा, मतलब ये वाला देखिए, ये वाला जो स्पेस है ऊपर वाला ये वाला है, तो आपको इधर वाले ऑप्शंस का यूज लेना है। देखिए सेंटर से अब जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो इनका और इनका स्पेस सेम हो चुका है। यदि राइट से लेते हैं तो राइट से, लेफ्ट से लेते हैं तो लेफ्ट से, जो कि अभी सेम है। और ऊपर नीचे ये जो हो हॉरिजॉन्टल के लिए है, हॉरिजॉन्टल स्पेस के लिए, सॉरी वर्टिकल स्पेस के लिए है। कंट्रोल एल जेड प्रेस करके फिर से एक बार थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ इस तरह से, और इसको थोड़ा सा नीचे लेकर आ जाते हैं। और अब जो ऊपर वाला जो स्पेस है, जो ये वाला जो स्पेस है, अब आप देखोगे ये वाला स्पेस जो है वर्टिकली में है, वर्टिकल में है तो इसको क्या करेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से, और यहाँ से हम क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करने की सेंटर वाला जो स्पेस हमें मैनेज करना है तो हमें सेंटर वाले पर क्लिक करते ही देखिए जो इसका स्पेस है वो मैनेज हो चुका है। यहाँ वाला और यहाँ वाला स्पेस जो है सेम हो चुका है, ये वाला और ये वाला स्पेस जो है सेम हो चुका है। और लेफ्ट राइट, उसके लिए आपको लेफ्ट राइट में करके देखना होगा। जब एडवांस में जब पासपोर्ट साइज फोटो जब मैं आपको बनाना बताऊंगा, पूरी जानकारी दूंगा उसमें, वो ताकि वो अध्याय भी काफी लंबा जाने वाला, वो एडवांस सीरीज की बात है, तब और बता, बता दूंगा इनके यूजेज। अभी के लिए सिर्फ इतना ही, आप बेसिक समझकर इन्हें चलिए। तो ये थे layers के कुछ यूज, और देखते हैं कुछ और बच गया है वो, तो इसके बारे में ये सारे के सारे ऑप्शंस देखे मैंने वन बाय वन करके बता दिए, और जो इंपॉर्टेंट थे वो मैंने बता दिए हैं, क्योंकि यहाँ पर आने वाले ऑप्शन और यहाँ पर आने वाले ऑप्शन सेम ही होते हैं। लॉक layers ये तो आप सब जानते हैं, मर्ज मैंने बता ही दिया, मर्ज विजिबल मैंने बता ही दिया। उसके बाद में मर्ज विजिबल का अर्थ और कुछ नहीं है, सिर्फ जो आपने मर्ज किया है उस मर्ज को जो है हटाने के लिए इसका यूज किया जाता है। और यहाँ से जो फ्लैट इमेज है, फ्लैटन इमेज है, उसका यूज मैंने बता ही दिया। उसके बाद में जो क्रिएट क्लिपिंग मास्क इसका मैंने बता ही दिया। न्यू एडजस्टमेंट लेयर, इसके लिए तो मैंने पहले वीडियो बनाए हैं, आप वो देख लीजिएगा, उनमें जो है इसका यूज़ बताया है। और ग्रेडियंट वगैरह ये जो है बहुत ही ईजी है क्योंकि इनका कोई खास यूज़ है नहीं, क्योंकि ग्रेडियंट जब टूल्स वाला अध्याय चले थे मैंने उनमें इनका यूज़ बता दिया था, क्योंकि वही वही यूज़ इनका सेम होता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय दोस्तों।